हेलो फ्रेंड्स अगर आपने बज़ज के तरफ से कोई भी लोन लिया होगा या बज़ज काड के ऊपर कोई भी मोबल लिया होगा और जो उसका EMI है आपने EMI एक या दो मैने के लिए बाउंस किया होगा तो आपका काड ब्लोक हो चुका होगा लेकिन अब भी आपने जो भी जाएंकर आपको से के अंदर मिलने वाल है नमस्का दोस्तों मेरा न मेरा हुल और आप देखरें अपना हमारा चैनेल तो आई शुरू करेंगे फ्रेंड्स सबसे बहले मैं आपको मेरा काड दिखाना चाओंगा या ऐसे बज़ज के अंदर अगर आपने भी बज़ज का लो तो अपर आप देख दरते कि your card is currently blocked तो मेरा काड है आपको ब्लोग हो चुका है क्योंकि मैंने लोन लिया था और सबसे पहला जो पहला या मेरा bounce हो आता मैंने पहला EMI ने भरा था मतलब दो तारिको EMI जाता है लेकिन मैंने 10 या 11 तारिको offline मतलब कि online payment किया था उनको तो मुझे एक message आया कि आपका card temporary block हो चुका है temporary मतलब कि इसमें कुछ नहीं होता अगर आपका card temporary block हो गया इसका आपको message आता है तो आप जो next EMI है वो time पर भरते जाओ लेकिन मेरा जो second EMI वो भी मैंने भरा नहीं था दो तारिको मैं जो EMI भरा था हो 10 या 11 तारिको भरता था हर मेने के और उनका जो payment का date है EMI का date है वो दो तारिक था तो मेरा second EMI भी bounce हो चुका था और मुझे जब second EMI मेरा bounce हुआ तब मुझे message आया बजाज के तरफ से कि आप आपका card permanently disabled block किया है तो अगर आपको ऐसा message आता है मानलो अगर आपने सिफ एकी EMI bounce किया है तो आप tension मतलो आपका जो EMI है आप जितना भी बाकिका EMI है वो आप regular भरते जाओ या अपने सारा EMI एक साथ भरा है तो कोई problem ने आपका card unblock हो जाएगा चालो हो जाएगा लेकिन आपने 2 या 2 से उपर EMI bounce किया है तो आपका card कभी भी unblock नहीं होगा तो उसके लिए एक की करना होगा आपके घर पे जो भी होगा member उसके नाम पर नाया budget card बनोना पड़ेगा आपका card कभी भी चलो नहीं होगा अगर आपने 2 या 2 से उपर EMI bounce किया है तो आप यापर देख स होगते हैं सारी सारी जो information थी जो amount मैंने वो पूरी कर चुका तो यह से और आपने by chance इसको for close किया मतलब जो भी amount अपने online pay किया तो इसके अंदर से आपको NOCP मिल जाएगी no due certificate यह से जाना है और no due certificate को आपको download करना है और यह आपके पास रखना है ताकि budget वाले कभी भी आप account से पैसे नहीं कटेंगे तो friends यही मैं आपको कहना चाहूँगा कि budget से loan लिया हुआ गलती से सबसे पहले एक दो fraud company बहुत सारा charge लगाती है आपको इसके अंदर एक email bounce किया तो चल जाता है तब card block हो जाता है लेकिन थोड़े time के लिए 7-8 दिन के लिए लेकिन जब आप चैंस में तो नहीं हुआ, email लिक के भी कुछ फायदा ने, आपको card and block नहीं होगा, friends अगर आपको बज़ाच के बारे में और भी जन करें चाहे तो नीचे कमेंट जरू करना, मैं आपके कमेंट का तुरंती रिप्ला दे दूँगा, और मेरी वीड़ा चल लाए तो इसके ल लाइक जरू करना और चैनल को सब्सक्रेब जरू करना, लासे दे लिकले बाद बाद दने वा जहिन वंदे मात्रम